कोर्ट के माननीय चीफ जस्टिस को और इलाहाबाद के चीफ जस्टिस को और माननीय मुख्यमंत्री को मेरा बंद लिफाफा पहुंच जाएगा अगर मेरी हत्या होती है तो।
क्या होगा उस बंद लिफाफे में?
उसका नाम होगा जिसने धमकी दिया है।
अच्छा,
किसने धमकी दी है, क्या धमकी दी है, एक बार बता दीजिए।
2 हफ्ते में निपटा दिए जाओगे। 2।
माफिया अतीक़ अहमद के चिट्ठी बंद लिफाफे में माननीय उच्चतम न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश और uttarpradesh के मुख्यमंत्री के पास भेजी जा रही है। अतीक़ अहमद के वकील विजय मिश्रा ने यह पुष्टि की है। मिश्रा ने पीटीआई भाषा को बताया, अतीक़ अहमद ने कहा था कि यदि उनके साथ कोई दुर्घटना होती है या उनकी हत्या होती है तो बंद लिफाफे में एक चिट्ठी उच्चतम न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश और प्रदेश के मुख्यमंत्री के पास जाएगी। उन्होंने कहा, वह चिट्ठी न तो मेरे पास है और न ही मेरे द्वारा भेजी जा रही है। वह चिट्ठी कहीं और रखी गई थी और किसी और व्यक्ति द्वारा भेजी जा रही है। इस चिट्ठी में क्या है इसकी मुझे कोई जानकारी नहीं है। माफिया नेता अतीक़ अहमद और उसके भाई अशरफ की शनिवार को प्रयागराज में 3 हमलावरों ने उस समय गोली मारकर हत्या कर दी थी जब पुलिस दोनों को चिकित्सा जांच के लिए मेडिकल कॉलेज ले जा रही थी। पत्रकारों की भेष में आए 3 हमलावरों ने अतीक़ और उसके भाई को उस समय बहुत करीब से गोली मार दी जब वह मीडिया कर्मियों से बातचीत कर रहे थे, जबकि उनके आसपास पुलिस कर्मियों का पहरा था। अतीक़ और अशरफ की हत्या करने वाले शूटरों के नाम लवलेश, सनी और अरुण हैं, जिन्हें पुलिस ने मौके से ही पकड़ लिया था। इस साल 24 फरवरी को विधायक राजू पाल हत्याकांड के मुख्य गवाह उमेश पाल की हत्या कर दी गई थी। उमेश पाल हत्याकांड में अतीक़ का बेटा असद आरोपी था और फरार चल रहा था। असद 13 अप्रैल को झांसी में पुलिस मुठभेड़ में अपने एक साथी के साथ मारा गया। अतीक़ अहमद और अशरफ की हत्या से कुछ घंटे पहले ही असद की अंतिम संस्कार हुआ था।